आज की इस मूवी में देखेंगे आप एक ऐसी बंदी को जिसे उसका ही बंदा झूला नहीं झुला पाता है। तो इसके बाद वो किस किस के साथ झूला झूलती है, कैसे कैसे झूला झूलती है और किस किस पोजीशन में झूला झूलती है, ये सब आप आज की इस मूवी में देखने वाले हो। तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए हम मूवी का एक्सप्लेनेशन स्टार्ट करते हैं, परंतु उससे पहले गुरु हमारे सेकंड चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि वहाँ पर हम इससे भी तगड़ी तगड़ी मूवीज़ आपके लिए एक्सप्लेन कर रहे हैं। और मेरी फ्रेंड ने एक नया चैनल स्टार्ट किया है, प्लीज़ उसे भी सपोर्ट करें, क्योंकि वहाँ पर भी आपको ऐसी ही तगड़ी तगड़ी मूवीज़ के एक्सप्लेनेशन मिलने वाले हैं। उन दोनों का ही लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो आज इस मूवी को हम एक्सप्लेन करने जा रहे हैं, उसका नाम है रोमांस, जो कि रिलीज़ हुई थी ईयर 1999 में। तो मूवी स्टार्ट होती है और हमें लहसुन दिखाया जाता है, जो कि अपनी बंदी गंगूताई के साथ बैठा हुआ था। यहाँ पर गंगूताई की आँखों से पानी आ रहा था और उनकी शिकायत ये थी कि बाबू, अब तुम मेरे कहीं और से पानी नहीं निकालते, जिस वजह से मेरी आँखों से पानी आ रहा है। अर्थात उसकी बंदी गंगूताई इस वजह से दुखी थी क्योंकि उसका बंदा लहसुन अब उसके साथ पेलन कार्यक्रम नहीं करता। पहले तो वो रगड़ रगड़ करके पेलता था, दिन में कई कई बार पेलता था, जहाँ जगह मिल जाए, जैसे जगह मिल जाए, जिस पोजीशन में मिल जाए, कोपचा, नदी, नाले, गली, ओयो, बाहर, अंदर, कहीं पर भी वो वहीं पर रगड़ करके उसे पटक के पेलने लग जाता था। लेकिन अब ऐसा हो गया है कि वो दोनों साथ में ही रहते हैं, पर फिर भी बाबू उसकी झील में डुबकी तक नहीं लगाते हैं, जिस वजह से वो काफ़ी ज़्यादा दुखी है और बाबू उससे रिक्वेस्ट करती है कि अभी के अभी यहीं पर मुझे पटक के पेल दो, जिस पर बाबू उसे समझाते हुए कहते हैं कि मैं इससे पहले भी बहुत सारी बंदियाँ रह चुकी हैं, पर मैंने कभी भी किसी को एक महीने से ज़्यादा नहीं ठोका है और हर बार मैं नए नए फ्लेवर लेने के लिए एक महीने तक चाट पोछ करके बंदी चेंज कर दिया करता था। लेकिन इस बार तुम्हारे साथ एक महीने से ऊपर हो गया है, जिस वजह से अब मेरा तुम्हारे साथ गपागप करने का मन नहीं कर रहा। खैर, इसके बाद अपना लहसुन उसे किसी तरह से मना लेता है और ये दोनों अपना एंजॉय करने लगते हैं। पर जब रात में ये लोग वापस आ रहे थे तो एक बार फिर से गंगूताई उसके पीछे पड़ जाती है, जिस पर उसका बाबू गुस्से में आ जाता है और उससे कहता है कि तुम्हें तो बस दिन भर पेलम पिलैया ही सूझती है। तुम जहाँ कहीं भी हो, तुम्हें बस वहीं पर पटक के पिलवाने का ही मन करता रहता है। तुम्हें नहीं लगता कि हम लोग कुछ ज़्यादा ही कर रहे हैं, जिस पर वो कहती है कि ज़्यादा हम लोगों ने पिछले कितने दिनों से किया ही नहीं है। यहाँ पर पॉल के पास बोलने के लिए कुछ भी नहीं होता है तो वो वहाँ पर उसे सुना बना करके वापस चला आता है। जिसके बाद हम देखते हैं घर पर जब ये दोनों साथ में होते हैं तो एक बार फिर से गंगूताई उसकी जादुई मलाई को तैयार करने लगती है। हालाँकि यहाँ पर अपना लहसुन स्टार्टिंग में तो उससे कुछ नहीं कहता, इनका ऊपर वाला चाटापोछी कार्यक्रम हो जाता है और एक दूसरे से उंगल वुंगल भी कर लेते हैं, परंतु जैसे ही गंगूताई लंबाइयों की तरफ़ बढ़ती है तो लहसुन उसे बीच में ही रोक देता है। भाई साहब, ये बंदा तो ऐसे डर रहा है जैसे वो इसे ही पलटा के पेल देगी। अब इतना देखने के बाद गंगूबाई को कहीं ना कहीं समझ में आ जाता है कि उसकी गाड़ी अब माइलेज नहीं देने वाली और उसे अगर लॉन्ग ड्राइव करनी है और उस पर राइड भी करना है तो उसे किसी और गाड़ी का इंतज़ाम करवाना पड़ेगा। जिसके बाद वो उस गाड़ी का इंतज़ाम करने के लिए अगले ही दिन पहुँच जाती है अपनी गणित दिखाते हुए एक क्लब में और अपनी गणित की सहायता से वो एक बंदे को फंसा भी लेती है। जिसके बाद इनके बीच थोड़ी बहुत बातें वगैरह हो जाती हैं और चाटा पूछी करने के लिए ये लोग चले जाते हैं एक कार में। परंतु यहाँ पर सुई में धागा जा पाता, इससे पहले ही गंगूताई उस बंदे को रोक देते हैं ये बोल करके कि यहाँ पर हम लोग खुले में नहीं करेंगे तो मुझे अपना नंबर दे दो, मैं तुम्हें ओयो में बुला लूँगी, जिस पर वो बंदा भी अपना नंबर देकर वहाँ से चला जाता है और यहाँ से सीधा जाती है गंगूताई स्कूल में। ये देख करके हमें पता चला कि गंगूताई एक टीचर है और दोस्तों जो अपना लहसुन है वो एक एक्टर है। लेकिन इस बीच हम देख पाते हैं कि जो उसका प्रिंसिपल है उसकी नजरें गंगूबाई की तरफ कम बल्कि उसके संतरों की तरफ ज्यादा होती हैं। और इस सीन को देख करके हमें समझ में आता है कि इसका प्रिंसिपल भी कहीं ना कहीं इसके संतरों के रस का दीवाना है। और उसी शाम लहसुन गंगूताई का मूड ठीक करने के लिए उसे बाहर ले जाता है खाना खिलाने। पर इस बीच उसके साथ उसके फ्रेंड्स भी आए हुए थे तो गंगूताई उसे अपने फ्रेंड्स के साथ थोड़ा सा घुलने मिलने के लिए अकेला छोड़ देती है। लेकिन जब कुछ देर के बाद उसने देखा तो वो अपने फ्रेंड्स के साथ नहीं बल्कि उसी बार में डांस कर रही बिटेवन के साथ लबर लबर कर रहा होता है, जिसे देख करके गंगूताई की भी फायर हो जाती है और वो डिसाइड करती है कि इस बार तो वो लहसुन को दिखा कर रहेंगी और ये बोलकर वो वहाँ से जाने लगती है। हालांकि लहसुन भी उसे गुस्से में जाते हुए देख लेता है तो उसके पीछे पीछे उसे समझाने के लिए निकल जाता है, परंतु यहाँ पर गंगूबाई को घंटा कुछ समझना ही नहीं था। जिसके अगले ही दिन वो उस कार्ड वाले बंदे को फोन करके बुलाती है, जिसके बाद ये दोनों एक मिनी ओयो में छप्पा छैया छप्पा छैया छई छई खेलते हैं। जिस बीच हम देख पाते हैं कि वो बंदा गंगूताई की बहुत ज्यादा चीखें निकलवा देता है। हालांकि चीखों से वो दुख में तो होती है परंतु उन्हें अंदर से सेटिस्फेक्शन तो मिल ही रहा था, जिस वजह से वो बहुत ज्यादा खुश हो जाती है। लेकिन जब वो वापस आ रही थी तो उसके मन में कहीं ना कहीं थोड़ा सा रिग्रेट आ जाता है कि उसने अपने बंदे को चीट कर दिया, जिसके बाद वो डिसाइड करती है कि अब वो कभी भी अपने बंदे को चीट नहीं करेगी और वो वापस जाती है लहसुन के पास और एक बार फिर से उसके साथ टपाटप करने के लिए उसके छोटे लहसुन के साथ खेलने लगती है। परंतु इस बीच उसका छोटा लहसुन तो नहीं जगता, लेकिन अपना लहसुन फ्रस्ट्रेट जरूर हो जाता है। और इस सीन को देख करके तो भैया जी हमें भी कहीं ना कहीं लगने लगा है कि इसकी गाड़ी का माइलेज नहीं खराब हुआ है बल्कि गाड़ी का इंजन ही बैठ गया है। इसके अगले दिन गंगूताई जब अपने स्कूल में बच्चों को पढ़ा रही होती हैं, इस बीच उनके सेंटेंस में काफी ज्यादा एरर हो जाते हैं, जो कि उनके ही स्कूल का प्रिंसिपल नोटिस कर लेता है। तो वो उन्हें पीरियड खत्म होने के बाद प्रिंसिपल ऑफिस में आने को बोलता है। जिसके बाद हम देखते हैं गंगूताई जब प्रिंसिपल ऑफिस में जाती है तो मेरे भाई तुमने या मैंने यही सोचा होगा कि वहाँ पर प्रिंसिपल उसे उसकी गलती के बारे में बताएगा, परंतु भैया जी यहाँ पर वो उसे गलती ना बता करके बल्कि उसके साथ बायो का प्रैक्टिकल ही करना स्टार्ट कर देते हैं, जिसमें वो सबसे पहले उसके संतरे निचोड़ने लगते हैं। इसके बाद वो सीधा पहुंच जाते हैं गहरी गुफा में और अपनी उंगलियों के माध्यम से गहरी गुफा के अंदर खजाना तलाशने लगते हैं। हालांकि खजाना तो उन्हें नहीं मिलता, परंतु पहाड़ों का वो अनमोल पानी उनके हाथ जरूर लग जाता है। जिसके बाद हम देखते हैं इस चीज के लिए गंगूताई भी उन्हें मना नहीं कर रही थी, तो चच्चा को मिल जाता है बल और वहीं पर कार्यक्रम करना स्टार्ट कर देते हैं। इस बीच वो गंगूताई से कहते भी हैं कि बाबू मुझे तुम बूढ़ा मत समझना, अपने टाइम पर मैं भी एक प्रो खिलाड़ी हुआ करता था। बाबू को ये बात समझ में नहीं आती तो दद्दू उन्हें ये शायरी सुनाते हैं। अभी जो हो गया हूँ बूढ़ा इसलिए पप्पू कमजोर हो गया है थोड़ा, बात करूँ अगर जवानी की तो याद आती है वो पहाड़ों के पानी की।
वो भी क्या दिन थे जब दस दस को पेला है, बेटा मैंने मेरी गुल्ली से बड़ा गुल्ली डंडा खेला है, लेकिन आज भी वो बहुत अलबेला है, डॉटेड की ज़रूरत नहीं पड़ती, वो नेचुरल ही करेला है। अब बैठ जाओ हमारी लहसुनिया में, हम सैर कराएँ तुम्हें दूसरी दुनिया में। दूसरी दुनिया में जाओगी तो आएगा मज़ा, फिर बोलोगी, यस डैडी, क्यों मी मोर सजा। अब हंस दी हो तो हो गई तुम्हारी रजा, चल बातें मत पेल, पकड़ के मेरी बंसी बजा। जिसके बाद गंगूताई अच्छे से टेस्ट लेते हुए उसकी बांसुरी बजाती हैं और फिर प्रिंसिपल लग जाता है उनके साथ गपागप करने के लिए। परंतु इस बीच गपागप को और इंटरेस्टिंग बनाने के लिए उसने सबसे पहले गंगूताई के हाथ बांधी है और फिर वो लग जाता है उनकी गहरी गुफा को चाटने में। परंतु इस बीच गंगूताई को काफ़ी ज़्यादा सेंसेशन हो रही थी, जिस वजह से वो इस कार्यक्रम को बीच में ही रोक देती है और प्रिंसिपल से बोलती है कि मुझे ऐसे गपागप बिल्कुल भी नहीं पसंद है, जिस पर उनका प्रिंसिपल उन्हें जाने को बोलता है। और इस बीच हम देख पाते हैं कि घर में गंगूताई उस गपागप को अभी तक भूल नहीं पा रही थी, क्योंकि कहीं ना कहीं उससे इस गपागप में बहुत ज़्यादा मज़ा आया था और वो डिसाइड करती है कि वो वैसे ही एक बार फिर से पेलन कार्यक्रम करेगी, जिसके बाद सीधा निकल जाती है प्रिंसिपल के पास, लेकिन रास्ते में ही उसे एक बंदा मिल गया। दोस्तों, ये बंदा गंगूताई को रोक करके उन्हें वहीं पर गपागप करने के लिए बोलता है और इस चीज़ के लिए वो उन्हें पैसे देने को भी तैयार था। गंगूबाई सोचती है कि ये सही है, एक तो फ्री में गपागप भी मिल रहा है, इसके साथ साथ पैसे भी एक्स्ट्रा, जिसके बाद वो वहीं पर उन्हें अपनी गुफा के दर्शन कराती हैं और सीधा गुफा में एंट्री दे देती है। जिसके बाद हम देखते हैं वो उनकी गुफा की ऐसी की तैसी कर देता है, क्योंकि भैया जी वो इतना रगड़ रगड़ के पेलता है कि गंगूताई की ऐसी की तैसी हो जाती है। लेकिन फिर भी किसी तरह से वो पूरा पेलन कार्यक्रम झेलती हैं, जिसके पश्चात वो हाथ बढ़ाती हैं पैसों के लिए तो वो बंदा उन्हें मलाई दे देता है और वहीं पर तीसरी उंगली दिखाकर नाइन टू इलेवन हो जाता है। मतलब दोस्तों, वो बंदा उनके साथ खेल गया था। अब भाई साहब पहली बार बिज़नेस करने की सोची और पहला ही अटेम्प्ट फेल निकल गया, जिसके बाद वो बेचारी काफ़ी ज़्यादा दुखी हो जाती है और वापस चली आती है अपने लहसुन के पास। और अब तक वो ये बात समझ चुकी थी कि ये सब कुछ जो भी हो रहा है मेरे साथ गलत गलत, ये सब कुछ लहसुन की वजह से ही हो रहा है। इस वजह से वो डिसाइड कर लेती है कि अब कम्प्लीटली वो लहसुन को चीट करेगी, जिसके अगले ही दिन वो चली जाती है प्रिंसिपल के पास और प्रिंसिपल उसके हाथ पैरों को हथकड़ियों से बांधकर भाई साहब लग जाता है उसके गहरे कुएँ की खुदाई करने में। और वो इतनी तगड़ी खुदाई करता है, इतनी तगड़ी खुदाई करता है कि लाइफ में पहली बार गंगूताई इस तरह से सेटिस्फाई हो पाई थी, जिस पर वो बहुत ज़्यादा खुश होती है और उसे अपने साथ एक डेट पर ले जाती है। पर जब वो डेट से वापस आई तो उनकी बॉडी पर नई ड्रेस देखकर और उनकी बिगड़ी हुई चाल को देख करके लहसुन थोड़ा सा टेंशन में आ जाता है। तो कहीं गंगूताई उसे चीट ना कर दे, इस वजह से वो उसके साथ वहीं पर पलंग तोड़ कार्यक्रम करने लग जाता है। परंतु भाई साहब, इंजन बैठा हुआ है, तुम गाड़ी कितनी देर तक ही दौड़ा पाओगे? ठीक ऐसा ही होता है अपने लहसुन के साथ, परंतु उसकी गाड़ी पूरी तरह से खाली हो पाती, इससे पहले ही गंगूताई उसे टोंट मार देती है, क्योंकि अभी तक वो उनके साथ घुसड़न कार्यक्रम कर नहीं रहा था ना, जिस वजह से लहसुन को आ गया क्रोध और वो उसे उठाकर नीचे फेंक कर कहता है, भग चादर मोद। लेकिन इसके कुछ दिनों के बाद गंगूताई को पता चला कि उनका पेट भटूरा बनने वाला है। जी हाँ चाची प्रेग्नेंट होने वाली थी, जिसके बाद उन्हें खुद भी नहीं पता कि ये बच्चा है किसका। लेकिन मेरे भाई लाइसेंस तो ऑलरेडी बनवा रखा है ना तो गोली चाहे किसी ने भी चलाई हो, नाम तो लाइसेंस ओनर का ही आएगा। जी हाँ सही पकड़े हैं, लहसुन का। तो ये बच्चा भी लहसुन के नाम हो जाता है और लहसुन भी बहुत ज़्यादा खुश होता है कि हो सकता है उस रात जो मैंने अपनी गाड़ी चलाई थी, उसका माइलेज काम कर गया हो। और इसी खुशी में अपना लहसुन एक बार फिर से उसे अपना लहसुन दे देता है, जिसके बाद हम देखते हैं इनका ये लहसुन लहसुन काफ़ी समय तक चलता है। लेकिन इस बीच एक दिन जब ये लोग एक बार फिर से बाहर में जाते हैं तो लहसुन एक बार फिर से लबरियाने लगता है दूसरी लड़कियों के साथ। अब ये तो सीधी सी बात है, गंगू ताई को ये चीज़ तो बिल्कुल पसंद नहीं आएगी तो वो गुस्से में आ जाती है। खैर, इसके बाद सीन स्विच होता है कुछ और महीने बाद, जब गंगू ताई तैयारी कर रही होती है हॉस्पिटल जाने की, क्योंकि उन्हें शक होता है कि आजकल में ही उनकी डिलीवरी होने वाली है। जिसके बाद वो प्रिपरेशन करके निकल ही रही थी कि वो अपने हस्बैंड लहसुन से बोलती हैं कि उसे छोड़ने चले, परंतु यहाँ पर हम देखते हैं लहसुन को, जो कि पिछली रात पी करके टल हुआ था और उसे घंटा होश नहीं है, जिस पर गंगूताई को क्रोध आ जाता है और वो वापस अपने प्रिंसिपल को फ़ोन करके बुला लेती हैं कि अब से इस कुएँ में बस तुम ही डुबकी लगाओगे, क्योंकि अभी के अभी मैं इस लहसुन को स्वाहा करने जा रही हूँ, जिस पर बाबू भी मान जाता है और यहाँ पर हम देखते हैं गंगूताई घर से निकलने से पहले वहाँ की गैस ओपन करके चली जाती है, जिसके बाद हमें दिखाया जाता है कुछ समय बाद का सीन, यहाँ पर लहसुन का फ्यूनरल हो रहा होता है और गंगूताई एक बेबी को लेकर खड़ी थी। दोस्तों, ये बेबी उन्हीं का था और उन्होंने जानबूझकर ही लहसुन को निपटा दिया, क्योंकि ना तो वो गड्ढों की सफ़ाई कर पाता था और ना ही वो किसी काम का था। जिसके बाद उन्होंने प्रिंसिपल के साथ रहना स्टार्ट कर दिया है, क्योंकि इससे उन्हें चरम सुख भी प्राप्त होता है और बाबू उनकी।